अगर आज आपने सिर झुकाकर पढ़ लिया तो यकीन मानिए कल सबसे ऊंचा आप ही का सिर होगा। हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने YouTube channel online GK GS classes में। आज जो है रीजनिंग का कैलेंडर चैप्टर का पार्ट टू वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आ गए हैं। इससे पहले हमने पार्ट वन कैलेंडर का वीडियोस बना चुका बना दिया है और कैलेंडर चैप्टर से पहले भी हमने रीजनिंग के इम्पोर्टेंट चैप्टर पे वीडियोस बना दिए हैं। अगर वो वीडियोस आप नहीं देखे हैं तो जाइए चैनल के प्लेलिस्ट में, वहाँ पे रीजनिंग नाम से एक प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ से आप जाकर रीजनिंग के सभी महत्वपूर्ण टॉपिक्स को ट्रिक से कैसे पढ़ाए हैं वो देखकर आप आसानी से रीजनिंग को आने वाले सभी एग्जामों में रीजनिंग से सभी प्रश्न बना कर आएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो रीजनिंग का ये सेकेंड जो कैलेंडर चैप्टर का सेकेंड वीडियोस लाने के पीछे कारण था कि कोड से रिलेटेड क्वेश्चंस कैसे बनते हैं। जैसे कि एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं डायरेक्टली कि बताइए कि 26 जनवरी 1950 को कौन सा दिन था, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस के लिए हमको जो है कोड याद करना होता है, उसके बाद ही क्वेश्चंस जो हैं बनते हैं। तो कोड को आज किस प्रकार हम याद करेंगे और उससे रिलेटेड प्रश्न को कैसे बनाएंगे, आज की इस वीडियो में एकदम सीखेंगे और मात्र पाँच सेकंड के अंदर कोड से रिलेटेड सभी प्रश्न कैलेंडर के आप सॉल्यू सॉल्यूशन करके आएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले दिन का कोड क्या होता है। सप्ताह में यानी वीक में सात दिन होते हैं, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday और सैटरडे। फ्राइडे का आपका कोड नज़र नहीं आ रहा होगा क्योंकि जो है लाइट का फोकस आ रहा है, तो इसीलिए ऊपर लिख दिए हैं। तो संडे का कोड होता है एक, मंडे का दो, ट्यूसडे का तीन, वेडनेसडे का चार, थर्सडे का पाँच, फ्राइडे का छः, सैटरडे का जीरो होता है। याद कैसे करना है, तो हम लोगों का दिन जो है संडे से ही स्टार्ट होता है, एक दो तीन चार याद करना है और सैटरडे को जीरो हो जाता है। सिंपल सी बात है। सैटरडे को जो है स्कूल भी हम लोग जाते हैं तो हाफ आवर ही, हाफ घंटे ही पढ़ते हैं। जैसे कि छः सात घंटे का स्कूल है तो तीन चार घंटे ही पढ़ाई होता है। तो संडे को हम लोग जो है जीरो मानते हैं, ठीक है। संडे नहीं, सैटरडे को जीरो मानते हैं और उसके बाद संडे को एक से स्टार्ट कीजिए और फ्राइडे तक छः तक आइए और उसके बाद सैटरडे को जीरो मान लीजिए। बहुत सिंपल है। उसके बाद याद ये कुछ करने वाला नहीं है। अब मंथ कोड क्या है, तो जनवरी एक, फरवरी चार, मार्च चार। पहले जो है एक बार हम बता दे रहे हैं, उसके बाद याद करवाएंगे। जनवरी का एक, फरवरी का चार, मार्च का चार, अप्रैल का जीरो, मई का दो, जून का पाँच, जुलाई का तीन, जुलाई के बाद अगस्त का तीन, सितंबर का छः, अक्टूबर का एक, नवंबर का चार और दिसंबर का छः। अब इसको याद कैसे करना है, तो देखिए पूरा जो मंथ होता है कितने होते हैं, बारह होते हैं। तो पहले देखिए तीन मंथ का बारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ चौवालीस। तो पहले तीन मंथ का जो है एक सौ चौवालीस, यानी जनवरी का एक, फरवरी का चार और मार्च का चार, बारह मंथ होते हैं यानी बारह का स्क्वायर। अब देखिए मई जो है कौन सा महीना है, पांचवा महीना है। तो अप्रैल से लेके जून तक पांचवा महीना है, तो पाँच का स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, पच्चीस, पाँच पाँच पच्चीस। तो अप्रैल का जीरो हो गया, मई का दो हो गया, जून का पाँच हो गया। ठीक है, याद करने वाले रटवाने वाले यहाँ पे काम नहीं होता है। हमारे चैनल का मोटो ही है आपको ट्रिक के माध्यम से सभी क्वेश्चंस को सॉल्यूशन करवाना। इसी के कारण जो है हम ये चैनल भी क्रिएट किए थे। तो अब आता है जुलाई, अगस्त, सितंबर। तो पाँच मई था, अब जून आया, तो जून तक तो ख़त्म हो गया। अब जुलाई से, तो जुलाई से छः, छः का स्क्वायर होता है, छः का स्क्वायर कितना होता है, छत्तीस होता है। ठीक है, तो छत्तीस, छत्तीस के पहले एगो जीरो लगा दें, कोई दिक्कत नहीं है। तो जुलाई का जीरो हो गया, अगस्त का तीन हो गया, सितंबर का छः हो गया। अब आता है कि पूरे साल में बारह महीने होते हैं, तो बारह का स्क्वायर तो एक सौ चौवालीस लिख दिए हैं, देखिए यहाँ पे, और उसमें दो ऐड कर देंगे, कितना, दो ऐड यानी एक सौ छियालीस। तो अक्टूबर के एक हो गया, नवंबर के चार हो गया, दिसंबर का छः हो गया। याद हो गया? याद नहीं हुआ है तो एक बार फिर से याद कर लीजिए। पहले है बारह का स्क्वायर यानी एक सौ चौवालीस, फिर है पाँच का स्क्वायर यानी पच्चीस, और उसके बाद है छः का स्क्वायर यानी छत्तीस, और उसके बाद बारह का स्क्वायर है और उसमें दो हम लोग ऐड कर दिए हैं अपने मन से। तो ये कोड भी आपको याद हो गया होगा। अब आते हैं ईयर्स का कोड क्या होता है, यानी साल का कोड क्या होता है, ये भी समझना जो है बहुत ज़रूरी है।
तो 1500 से लेके 1599 तक आएगा तो उसका कोड जो है जीरो होगा, यानी 1501, 1502, 1503, तो वो 1599 तक आए तो उसका कोड जो है जीरो होगा। 1600 से 1699 का छः होगा, 1700 से 1799 का चार होगा, 1800 से 1899 का दो होगा, 1900 से 1999 का जीरो होगा और 2000 से 1999 का फिर छः होगा। जैसे देखिए याद कैसे करेंगे हम लोग, 1500 से स्टार्ट करेंगे, 1500 जीरो, 1600, 1600 में छः आ रहा है, छः का कोड जीरो, यानी दो कम होते जाएगा। पहले जीरो से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद छः, छः के बाद दो कम करेंगे तो चार, चार के बाद दो कम करेंगे तो फिर दो, और दो में दो कम करेंगे तो जीरो, फिर देखिए छः से स्टार्ट होगा यहाँ पे। तो याद कर लीजिएगा आप लोग, 1500 से जीरो से स्टार्ट कीजिएगा, फिर छः चार दो, फिर जीरो, फिर छः चार दो, ऐसे याद करना है 1500 से, लेकिन या, ए, याद कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन जब भी पूछे जाएंगे तो पीछे पाँच साल तक ही पूछे जाते हैं और आगे पाँच साल तक पूछे जाते हैं, उससे ज़्यादा नहीं पूछे जाते हैं। तो यहाँ तक हो गया। तो अब आता है क्वेश्चंस बनाने की बारी कि आखिर भाई क्वेश्चंस बनते कैसे हैं और पूछे कैसे जाते हैं। आइए समझते हैं। बहुत सिंपल है कि क्वेश्चन पूछे कैसे जाते हैं। देखिए क्वेश्चन, आज का दिन जो है एक जून 2021 है। आज ही के दिन हम वीडियोस बना रहे हैं तो आज ही के दिन को पहले निकालते हैं, ठीक है। और आज का दिन है, जानते हैं, एक जून 2021 ट्यूसडे है। कौन सा दिन है? ट्यूसडे है। तो निकालते हैं कैसे, एक जून 2021 पूछेगा क्वेश्चन में कि ये कौन सा दिन है, कौन सा दिन है, ठीक है। तो देखिए बनाते हैं, एक, एक का एक लिखेंगे। अब पूछेगा कि सर एक का एक काहे लिखेंगे, बताते हैं। अगर सात से नीचे रहे, छः पाँच चार तीन दो एक, तो उतना ही लिखेंगे। अगर सात से ऊपर रहे आठ नौ दस, तो उसको सात से डिवाइड करेंगे और जितना भी रिमाइंडर आएगा, कहने का मतलब शेष, उसको लिखेंगे। अगर यहाँ पे दस, एक जून के जगह दस जून रहता तो दस को सात से डिवाइड कर दें, रिमाइंडर तीन आता, तो यहाँ पर क्या हम लिखते हैं, तीन लिखते हैं, ठीक है, समझ गए होंगे आप लोग। उसके बाद जून का कोड लिखेंगे। जून का कोड कितना है, तो जून जो है कौन सा महीना है, छठा महीना है, तो मई के पहले यानी मई पांचवा, तो पाँच के स्क्वायर यानी छठा का क्या होगा, पाँच होगा।
जून का पाँच, देख लीजिए यहाँ पे। तो प्लस यहाँ पे करेंगे और क्या लिखेंगे, पाँच लिखेंगे। उसके बाद 2021 में 21 जो है इसको भागा करेंगे सात से। सात से काहे भागा करेंगे, चेक करेंगे कि इसका जो है लीप ईयर है कि नहीं है। तो सात से डिवाइड चेक करने थी, लीप ईयर चेक करने के लिए भाई चार से डिवाइड किया जाता है, लेकिन सात से यहाँ पे डिवाइड हम कर रहे हैं रिमाइंडर बचने के लिए कि यहाँ पे दिन जो है वीक से कितना ज़्यादा है। तो देखिए 2021 में सात, इक्कीस में सात से डिवाइड करेंगे तो जीरो बचेगा, जीरो, तो यहाँ पे हम जीरो लिखेंगे, ठीक है। अब, अब इसका लीप ईयर चेक करेंगे, लीप ईयर कि 2021 में कितने लीप ईयर हैं, तो 21 को 4 से डिवाइड देंगे, कितना आएगा, तो इसमें 5 लीप ईयर आएंगे, चार पाँच बीस, इक्कीस में कितने लीप ईयर आएंगे, 5 लीप ईयर आएंगे, 5 लिख दिए। समझ में आया कि नहीं हम क्या किए हैं, इक्कीस बटा में चार किए हैं तो 5 बार लीप ईयर आएगा, यानी 20 रहेगा, तो 5 लिख दिए। अब क्या करना है, 5 लिखने के बाद कि 2000 से 2099 का कोड क्या था, 2000 से 2099 के बीच में ही 2021 आता है। तो देखिए 2000 से 2099 का कोड है 6, यहाँ पे 6 लिखेंगे। अब ऐड करेंगे छः पाँच ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह एक सत्रह, सत्रह के क्या करेंगे, दिन निकालना है, तो दिन तो एक से छः के बीच में है, देख लीजिए एक से छः के बीच में है, तो सात से डिवाइड करेंगे, कितना रिमाइंडर बचेगा, तीन बचेगा रिमाइंडर, यानी शेष तीन बचेगा। तीन जो है कौन सा दिन है, कौन सा दिन का कोड है, देखिए ट्यूसडे का कोड है, यानी कि आज कौन सा दिन है, ट्यूसडे है। सही में आज ट्यूसडे ही है। तो इसी प्रकार जो है एग्जाम में क्वेश्चंस को बनाए जाते हैं। ये तो हम समझाने के लिए आपको बताएं इतना सिंपल और इतना टाइम लिए। अगर इसको हम एकदम स्पीड में बनाएं मेरे अनुसार तो पाँच सेकेंड से ज़्यादा नहीं लगेगा। आइए बना के दिखाते हैं। पूछ लिया कि 26 जनवरी 1950 को कौन सा दिन है। सबसे पहले लीप ईयर चेक करेंगे। एक यहाँ पे नोट लिखने योग्य बात क्या है, लिख लीजिएगा नोट। अगर लीप ईयर रहे तो जनवरी का कोड जो है जनवरी का कोड जीरो हो जाएगा और फरवरी का कोड जो है तीन हो जाएगा। और याद रखिएगा वो नोट। तो देखिए 26 में सात से डिवाइड करेंगे कितना आएगा रिमाइंडर, सत्तर इक्कीस, पाँच आएगा। जनवरी का कोड कितना है, तो ये लीप ईयर है या नहीं है, चार से यहाँ पे डिवाइड देंगे तो बरचौ अड़तालीस, कट नहीं रहा यानी लीप ईयर नहीं है। जनवरी का कोड एक लिखेंगे। अब यहाँ पे इसको काटेंगे तो रिमाइंडर दो आएगा, रिमाइंडर दो आएगा। और उन्नीस सौ पचास में टोटल जो है बारह लीप ईयर हैं, प्लस बारह करेंगे और उन्नीस सौ से उन्नीस सौ निन्यानवे का कोड जो है जीरो है, यहाँ पे जीरो लिखेंगे। टोटल को जोड़ेंगे पाँच एक छः, छः दो आठ, आठ बारह बीस, बीस में सात से भागा करेंगे कितना आएगा, छः आएगा रिमाइंडर यानी शेष। छः किसका कोड है, फ्राइडे का, यानी कि छब्बीस जनवरी 1950 जो है फ्राइडे दिन पड़ेगा। हम आशा नहीं पूरा विश्वास करते हैं कि इस ट्रिक से आप आने वाले कैलेंडर के कोड से रिलेटेड प्रश्न को आसानी से और मात्र पाँच सेकंड के अंदर बना के आएंगे। अब कैलेंडर में एक तरह से और प्रश्न पूछे जाते हैं, वो कौन से प्रश्न पूछे जाते हैं आइए बताते हैं। देखिए पूछेगा कि 2004 कौन से वर्ष के समान है, कौन से वर्ष के समान है यानी बराबर है। कहने का मतलब है कि 2004 में अगर 1 जनवरी को संडे है तो कौन से वर्ष में और संडे होगा, यही पूछ रहा है। तो बहुत ही सिंपल है, तनी देख लीजिए, एगो नोट हम तनी बता देते हैं, तनी आप लोग भी नोट कर लीजिएगा। अगर लीप ईयर रहे तो ऐड करना है सेवन, अगर नॉन लीप ईयर रहे तो ऐड करना है इलेवन। अगर लीप ईयर रहे तो ऐड करना है सेवन, अगर नॉन लीप ईयर रहे तो ऐड करना है इलेवन। कैसे देखिए, 2004 जो है लीप ईयर है कि नहीं है, चेक करके बताइए। कैसे चेक करेंगे, तो चार से इसमें डिवाइड करेंगे। इससे पहले वाले पार्ट्स में हमने पार्ट वन कैलेंडर का वीडियोस में हमने बहुत ही आसान भाषा में कैलेंडर को बताया है। चार से डिवाइड कीजिए, ये कट जाएगा, यानी लीप ईयर है। तो 2004 में कितना ऐड करेंगे, लीप ईयर है तो सात ऐड करेंगे, तो चार में सात ऐड करेंगे तो कितना आएगा, ग्यारह, यानी कि 2011 जो है 2004 के समान है। 2011 में 2004 में अगर एक जनवरी को संडे आएगा तो यहू में एक जनवरी के का आएगा, संडे ही होगा। समझ गए? नहीं समझे। सेकेंड, मान के चलिए 2017 पूछेगा कि कौन से वर्ष के समान है, 2017 कौन से वर्ष के समान है। 2017 को पहले देखेंगे कि लीप ईयर है कि नहीं है, कैसे 4 से डिवाइड देंगे, कटेगा 17 जी 4 से, नहीं ना, नहीं कटेगा तो का नॉन लीप ईयर है। नॉन लीप ईयर में कितना ऐड करेंगे, 11 ऐड करेंगे। 17 में 11 ऐड करेंगे कितना आएगा, 28 आएगा। 28 यानी 2028 जो है 2017 के समान होगा। इसी प्रकार प्रश्न पूछे जाते हैं, बहुत सिंपल। एक और प्रश्न आपको बताते हैं, जैसे 1 जनवरी 2021 को अगर संडे है तब बताइए कि 31 दिसंबर 2021 को कौन सा दिन आएगा, बताइए कौन सा दिन आएगा। बड़ी सिंपल है, संडे ही आएगा। क्यों संडे आएगा? क्योंकि ये लीप ईयर नहीं है। अगर लीप ईयर रहता, जैसे मान के चलिए 1 जनवरी 2020 संडे है, तब बताइए कि 31 जनवरी 2020 कौन सा दिन आएगा। 1 जनवरी 2020 संडे है तो 31 दिसंबर 2020 कौन सा दिन आएगा? मात्र एक दिन बढ़ेगा। क्यों एक दिन बढ़ेगा? काहे कि लीप ईयर में सता अट्ठाईस दिन के जगह जो है फरवरी 29 दिन का हो जाता है, तो एक दिन बढ़ेगा। इसी प्रकार के प्रश्न के लिए ये कोड बताया गया है, इतना आसान समझिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब भी चैनल को कर दीजिएगा। सो गाइस, वीडियो देखने के लिए थैंक यू.